हेलो दोस्तों, मैं मेघा चावला आपका Make Career Academy में स्वागत करती हूँ। तो आज के हमारी वीडियो का जो टॉपिक है वो है दादा साहब फाल्के पुरस्कार 2023 जो अभी हाल ही में दिया गया है। इसके साथ साथ हम इस वीडियो में इससे रिलेटेड जो हमारी हिस्ट्री है और जितने भी इम्पोर्टेंट लोगों को दादा साहब फाल्के पुरस्कार मिला है वो भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इसके साथ ही दादा साहब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार जो दो तीन महीने पहले, सॉरी छः सात महीने पहले दिए गए थे, उनको भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। और अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके वीडियो की पीडीएफ भी ले सकते हैं। तो ये जिनको, ये लेडी है जिनको हमारा दादा साहब फाल्के पुरस्कार मिला है, ठीक है, किसको मिला है? तो 2023 में Dada Saheb Phalke life time achievement पुरस्कार किसे दिया गया है? तो वहीदा रहमान को दिया गया है। अभी जो आपने पिक्चर्स देखी है वो वहीदा रहमान की ही पिक्चर्स हैं। आपने देखा होगा पुरानी जो मूवीज़ हैं उनमें ये दिखाई देती है, एक्ट्रेस हैं, तो वहीदा रहमान, ठीक है। दादा साहब फाल्के जो पुरस्कार है वो सबको पता होगा कि हमारा सिनेमा के क्षेत्र में दिया जाता है, ठीक है। और ये हमारा जो पुरस्कार स्टार्ट हुआ था ये हमारा 1969 में स्टार्ट हुआ था और दादा साहब फाल्के एक व्यक्ति थे जिनके नाम पे ये पुरस्कार दिया जाता है, ठीक है। तो आप याद रखिएगा कि 2023 में Dada Saheb Phalke life time achievement पुरस्कार किसे दिया गया है? तो वहीदा रहमान को दिया गया है। तो वहीदा रहमान से रिलेटेड कुछ बातें जान लेते हैं। अब इस अवार्ड की घोषणा किसने करी है? तो घोषणा करी है केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने, ठीक है। अनुराग सिंह ठाकुर हमारे खेल मंत्री भी है और इन्हीं के साथ साथ ये केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री भी है। इन्होंने हमारा 26 सितंबर 2023 को ये ऐलान किया है कि वहीदा रहमान को क्या दिया जाएगा? दादा साहब फाल्के अचीवमेंट पुरस्कार दिया जाएगा, ठीक है। और कौन से ईयर के लिए दिया जाएगा? तो 2021 के लिए ये अवार्ड दिया जाएगा। याद रखिएगा 2021 के लिए है। और कौन से नंबर का दिया जा रहा है? तो फिफ्टी थर्ड नंबर का दादा साहब फाल्के पुरस्कार दिया जा रहा है, ठीक है। पिछले वर्ष किसको दिया गया था? तो पिछले वर्ष ये आशा पारेख को दिया गया था 2020 के लिए। और वहीदा रहमान इसी के साथ यह अवार्ड पाने वाली हमारी आठवीं महिला कलाकार है, ठीक है। अब ये भी पूछा जा सकता है जब हमारा दादा साहब फाल्के पुरस्कार मिला है तो वहीदा रहमान को पद्मश्री कब मिला था? तो पद्मश्री मिला था 1972 में और पद्म भूषण मिला था इन्हें 2011 में, ठीक है।
तो हमें इतने पॉइंट्स पढ़ने हैं, आप मेरे साथ रिपीट कीजिए, यही याद करेंगे। दादा साहब फाल्के अचीवमेंट पुरस्कार किसे मिला है? तो वहीदा रहमान को मिला है। वहीदा रहमान को यह अवार्ड 2021 के लिए मिला है और कौन से नंबर का मिला है? तो फिफ्टी थर्ड नंबर का मिला है। ठीक है, 2020 में किसे मिला था? तो आशा पारेख को मिला था। वहीदा रहमान के अवार्ड पाने वाली कौन सी महिला कलाकार है? तो आठवें नंबर की महिला कलाकार है। पद्मश्री कब मिला? तो पद्मश्री मिला 1972 में। याद रखिएगा, पद्मश्री कब मिला था? तो 1972 में मिला था। और पद्म भूषण कब मिला है? तो पद्म भूषण इन्हें 2011 में मिला है। ठीक है, I hope आपको इतने पॉइंट्स लर्न हो गए होंगे। नेक्स्ट है हमारा दादा साहब फाल्के पुरस्कार की स्थापना कब की गई थी? अभी बताया था मैंने आपको कि दादा साहब फाल्के पुरस्कार जो है हमारे सिनेमा के एरिया में दिया जाता है और ये दादा साहब के फाल्के जो है एक व्यक्ति है, उन्हीं के नाम पर दिया जाता है। ठीक है, अब इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना तभी हुई थी जब इसरो की हुई थी। अब आपको इसरो की स्थापना पता होगी कब हुई थी, 1969 में। तो इसकी स्थापना भी 1969 में ही हुई थी। और 1969 में हमारा प्रथम अवार्ड किसे मिला था? नेक्स्ट क्वेश्चन यही है। तो सबसे पहले दादा साहब फाल्के पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया था? ठीक है, अगर आपने पढ़ रखा है तो आपका रिविज़न भी हो जाएगा इससे। तो सबसे पहले किसे मिला था? तो सबसे पहले मिला था देविका रानी को। ठीक है, याद रखिएगा दादा साहब फाल्के पुरस्कार सबसे पहले किसे मिला था? आप ऐसे याद रख सकते हो, किसी रानी को मिला था। ठीक है, कब मिला था? 1969 में ही मिला था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय सिनेमा का जनक किसे कहा जाता है? भाई भारतीय सिनेमा का पितामह या फादर ऑफ इंडियन सिनेमा किसे कहा जाता है? जिनके नाम पर दादा साहब फाल्के पुरस्कार है उन्हें ही कहा जाएगा, तो दादा साहब फाल्के को ही कहा जाता है। ठीक है, अब दादा साहब फाल्के का असली नाम पूछ लिया जा सकता है, तो असली नाम था इनका ढूंढीराज गोविंद फाल्के। ठीक है, तो ढूंढीराज गोविंद फाल्के इनका नाम था। और इन्होंने क्या किया था, 1913 में दादा साहब फाल्के ने बॉम्बे में राजा हरिश्चंद्र रिलीज़ करी थी, जो भारत की पहली पहली फिल्म थी, पहली मूक फिल्म थी। ठीक, तो 1913 में ये भी पूछ लिया जाता है कि भारत की पहली फिल्म कौन सी थी, तो ये हमारी राजा हरिश्चंद्र थी। किन्होंने बनाई थी? तो दादा साहब फाल्के ने ही बनाई थी। नेक्स्ट है हमारा बावनवा दादा साहब फाल्के पुरस्कार किसे दिया गया था? इस बार का कौन सा है? तिरपनवा है। तो बावनवा कब दिया गया होगा? 2020 के लिए अभी बताया था किसे दिया गया था, तो आशा पारेख को दिया गया था। नेक्स्ट है दादा साहब फाल्के पुरस्कार में क्या दिया जाता है? तो अब दादा साहब फाल्के पुरस्कार की बात हो रही है, ये भी तो पता होना चाहिए कि प्राइस में क्या क्या दिया जाता है। तो प्राइस में दिया जाता है हमारा दस लाख रुपये दिए जाते हैं, एक शॉल दी जाती है और एक स्वर्ण कमल दिया जाता है। तो याद रखिएगा दस लाख रुपए दिए जाते हैं, एक शॉल दी जाती है और एक स्वर्ण कमल दिया जाता है।
नेक्स्ट है दादा साहब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित प्रथम पुरुष कौन थे? ठीक है, अब देविका रानी तो हमारी प्रथम महिला हो गई, ठीक है, या फिर प्रथम ही पर्सन हो गई जिनको दादा साहब फाल्के मिला था 1969 में। उसके एक साल बाद ही 1970 में प्रथम पुरुष थे जिन्हें मिला था वीरेंद्र नाथ सरकार को। ठीक है, तो आप याद रखिएगा कि दादा साहब फाल्के पुरस्कार प्रथम जिन्होंने पाया था वो तो रानी थी, और दूसरे नंबर पे पाया था पुरुष ने जो क्या थे, सरकार में थे। ठीक है, तो 1970 में वीरेंद्र नाथ सरकार को मिला था। अब इसी के बाद क्वेश्चन है पहले, मतलब कि दादा साहब फाल्के पुरस्कार पाने पा, पाने वाले ऐसे व्यक्ति जिन्हें मरणोपरांत यानी मरने के बाद मिला था, तो उन्हें 1971 में मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन वही है। ठीक है, तो मरणोपरांत दादा साहब फाल्के पुरस्कार पाने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? तो पृथ्वीराज कपूर थे। ठीक है, तो आपको क्रम से ही याद रखना है, सीरियल वाइज ही 1969, 1970 एंड 1971। 1969 में दादा साहब फाल्के स्टैब्लिश हुआ था और फर्स्ट टाइम मिल किसे गया था? तो देविका रानी को मिल गया था। 1970 में हमारे प्रथम मेल को मिला था, किसे मिला था? तो सरकार को मिला था, इतना ही याद रखो। 1971 में प्रथम व्यक्ति थे जिन्हें मरने के बाद मिला था, और किसे मिला था भाई? सरकार कहाँ चल रही है? पृथ्वी पे, तो पृथ्वीराज कपूर को मिला था। तीनों चीज़ें आपको याद रहेगी। नेक्स्ट है हमारा, अब हमने यहाँ पर लिखा है जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट पर्सन है जिनके बारे में एग्जामिनर पूछता है, दादा साहब फाल्के पुरस्कार प्राप्त करता। ठीक है, देविका रानी चौधरी मैंने आपको बता दिया 69, 70 भी बता दिया प्रथम पुरुष से सरकार, 71 भी मैंने आपको बता दिया पृथ्वीराज कपूर। ठीक है, इसके बाद सत्यजीत रॉय पूछ लिया जाता है, सत्यजीत रे जो है हमारे डायरेक्टर हैं, इनको हमारा दादा साहब फाल्के कब मिला है? तो 1984 में मिला है। याद रखिएगा उन्नीस सौ चौरासी में क्या हुआ था भाई, सत्य को मिल गया था, सत्य की जीत हो गई थी, इन्हें दादा साहब फाल्के मिल गया था। फिर उन्नीस सौ सतासी में क्या हुआ भाई, सत्य की जब जीत हो रही है तो राज भी आ गया, राज भी सत्य का हो गया, तो 1987 में राज कपूर को मिल गया था। फिर लता मंगेशकर सबको पता है फेमस सिंगर है, 1989 में इनको मिला था। ठीक है, थोड़ा याद करना मुश्किल रहता है, अभी करते हैं। 69 में आपको पता है देविका रानी को मिला, फिर 70 में सरकार को मिला, सरकार कहाँ चल रही है, पृथ्वी पे चल रही है, तो पृथ्वी को मिला 71 में। फिर सीधा 84 में सत्य की जीत हो गई, सत्य की जीत कहाँ पर हुई भाई, सतासी में राज करने लग गया, तो राज कपूर हो गया। फिर 89 में किसको मिल गया, लता मंगेशकर को मिल गया। फिर 1992 में किसे मिला है, तो भूपेन हजारिका को मिला है 1992 में। ठीक है, फिर इसके बाद हमारा आशा भोसले। आशा भोसले को कब मिला है? तो 2000 में आशा भोसले को मिला है। गुलजार को 2013 में मिला है। 2014 में शशि कपूर को मिला है। ठीक है, थोड़ा रिपीट कर लेते हैं ताकि आपको याद रहे। 69 देविका रानी है, 70 सरकार है, 71 हमारे पृथ्वी है, 84 में सत्यजीत है, फिर 87 में हमारा क्या है, राज कपूर है, फिर 89 में लता मंगेशकर है, 1992 में हमारे भूपेन हजारिका है, फिर 2000 में आशा भोसले हैं, 2013 में गुलजार है, 2014 में हमारे शशि कपूर है। ठीक है, फिर 2017 में विनोद खन्ना, ये सबको पता होगा जो तैयारी कर रहे हैं बच्चे, 2017 में विनोद खन्ना को मिला था, फिर 2018 के लिए अमिताभ बच्चन को मिला था, और 2019 में रजनीकांत, 2020 हमारी आशा भोसले। ठीक है, तो याद रखिएगा, याद रखोगे तो इतना हमने पढ़ लिया है। अब हमारे जो है, अब हमारा है दादा साहब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल, जो छः सात महीने पहले दिया गया था, अभी आप देखोगे तो याद आ जाएगा। बेस्ट फिल्म किसे मिला था? तो बेस्ट फिल्म मिला था हमारा द कश्मीर फाइल्स को, याद आया? तो बेस्ट फिल्म किसे मिला था? द कश्मीर फाइल्स को बेस्ट फिल्म मिला था। और हमारा फिल्म ऑफ द ईयर किसे मिला था? तो फिल्म ऑफ द ईयर मिला था हमारा ट्रिपल आर को। ठीक है, ट्रिपल आर को मिला था हमारा film of the year. Best film मिला था हमारा द कश्मीर फाइल्स को। बेस्ट एक्टर मिला था हमारा रणबीर कपूर को ब्रह्मास्त्र के लिए, याद आ गया। बेस्ट एक्ट्रेस मिला था आलिया भट्ट को गंगूबाई के लिए, ठीक है। और बेस्ट डायरेक्टर मिला था हमारा आल बल्कि चुप के लिए। जनरली हमें केवल इतना ही पढ़ना होता है, ठीक है। मैंने बाकी सारे अवार्ड्स भी लिख दिए हैं, तो एक बार रीड आउट कर लेते हैं, बल्कि अगर आप नहीं भी चाहे तो आप इतना पढ़ लेना, इतना इनफ है। नेक्स्ट है हमारा बेस्ट प्लेबैक सिंगर मेल किसे मिला था? तो सचेत टंडन को मिला था, ठीक है। नेक्स्ट है बेस्ट प्लेबैक सिंगर फीमेल, तो नीति मोहन को मिला था। उसके बाद है most versatile actor Anupam Kher को मिला था कश्मीर फाइल्स के लिए। Television series of the year Anupamaa, सब देखते होंगे, अनुपमा को मिला था। Outstanding contribution in the film industry तो रेखा को मिला है। आउटस्टैंडिंग से ही है, outstanding contribution in the music industry तो हरिहरन को मिला है, ठीक है। आपको केवल मेनली पांच ही याद रखने हैं हमारे best film, film of the year, best actor, best actress और बेस्ट डायरेक्टर, ठीक है। इसके अलावा आप एक बार अपने माइंड से निकाल लेना, इन फ्यूचर अगर कभी एग्जामिनर पूछ ले तो आपको याद रहे। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। और अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके पीडीएफ भी ले सकते हैं। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।